दोस्तों, आज मैं इस video में बताऊंगा जो आपका पुराना whatsapp का चार्ट है वही पुराना whatsapp का चार्ट को नया फोन में कैसे ला सकते हो। कोई भी बैकअप नहीं चाहिए, कोई भी आपको गूगल अकाउंट का जरूरत नहीं है। जो आपका पुराना whatsapp है आपके नया फोन में डायरेक्टली transfer हो जाएगा। तो इसके लिए इसका प्रोसेस क्या है इस video में बताया, तो इस video को आप ध्यान से देखना स्टेप बाय स्टेप। उसके बाद आप भी आपके कोई भी अगर पुराना whatsapp है पुराने फोन में तो वही पुराने whatsapp नया फोन में आ जाएगा, और वो कैसे आएगा इस video को ध्यान से देखना। तो दोस्तों आपको फिर से स्वागत करता हूं आपका ही चैनल ऐप्स अपडेट में। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त आपका भाई आसिफ। तो बिना टाइम के चलो देखते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड।
दोस्तों मेरे हाथ में जो दो फ़ोन देख रहे हो ना, इस सारा फ़ोन का whatsapp का जो चार्ट है ना, ये मेरा पुराना फ़ोन है और मैंने नया फ़ोन लिया तो बिना बैकअप लिए, मैं क्योंकि इसमें बैकअप नहीं लिया और बिना बैकअप लिए मैं पूरा नया फ़ोन का, नया फ़ोन में ये पुराना चार्ट और वो भी मैसेज फोटो वीडियो के साथ इसमें लाऊंगा। तो इसके लिए कुछ सेटिंग करना है और यही मैं लाइव दिखाऊंगा इस video को कैसे करना है। तो इसके लिए एक रिक्वेस्ट है, जो video देख रहे हो ना, आपको इसी खुशी में बस video को लाइक कर देना है और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। इसके साथ जो बेल है ये ऑल बेल पे दबा के रख दो और इसके साथ साथ जो कमेंट बॉक्स देख रहे हो ना, यहाँ पे कमेंट कर देना है। जैसे दोस्त लोगों ने कमेंट किया आपको भी एक कमेंट कर देना है, WhatsApp chat transfer old to new, ये कमेंट जरूर कर देना है। जैसे ही कमेंट कर दोगे कमेंट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या होगा, जो आपका पुराना फ़ोन है ना, पुराना फ़ोन के whatsapp पे पहले आना है और जो आपका नया फ़ोन है, नया फ़ोन में whatsapp चलाना चाहते हो, whatsapp को इंस्टॉल करना है नया फ़ोन में। उसके बाद वेलकम टू whatsapp आएगा, फिर आपको एग्री एंड कंटिन्यू कर देना है। कर देने के बाद यहाँ पे देखो इस तरफ से आता है जैसे कि, अ, फ़ोन नंबर। तो आपको करना क्या होगा, ये जो फ़ोन नंबर है ना, इसी मोबाइल का पुराना मोबाइल का फ़ोन नंबर आपको यहाँ पे देना है। देखो यहाँ पे जो ये पुराना मोबाइल नंबर का फ़ोन नंबर है, मैं यहाँ पे दे देता हूँ, जैसे double seven two zero nine double two eight nine one. देखो मैंने नंबर दे दिया, सेम सेम नंबर। उसके बाद मैं नेक्स्ट कर लेता हूँ। तो आपको भी यही प्रोसेस से इसमें क्लिक करके नेक्स्ट कर देना है और उसके बाद यहाँ पे लिखा रहेगा इज दिस करेक्ट नंबर, आपको येस कर देना है। और येस कर देने के साथ साथ अभी देखो यहाँ पे बता रहा है use your other phone to confirm moving WhatsApp to this. सिर्फ एक क्लिक पे, ना ही कोई बैकअप चाहिए ना ही कुछ चाहिए। ये जो कोड आया है और आपके पुराना फ़ोन में देखना है कोड आ जाएगा। आपको करना क्या होगा, ये पुराना फ़ोन का जो कोड है ना, इसी नया फ़ोन में डाल देना होगा। जैसे कि फाइव सिक्स फोर फिर five zero two, five zero two, और जैसे ही डाल दिया, डाल देने के बाद वेरीफाइंग कर रहा है और यहाँ पे आपके पुराना फ़ोन से you have been log out दिखाएगा और नया फ़ोन में इस तरफ से आ जाएगा नाम की तरह और फोटो भी आ जाएगा whatsapp की। फिर आपको नेक्स्ट कर देना होगा। फिर कर देने के बाद इनिशियलाइजिंग दिखाएगा और इनिशियलाइजिंग दिखाने के साथ साथ देख सकते हो उस फ़ोन में जितना भी चार्ट था अभी देख सकते हो सारा का सारा चार्ट वही नया फ़ोन में आ गया है। और यहाँ पे देखो जितना चार्ट था और किसी से क्या बातें किया था, जैसे कि ये देखो जो भी बातें की थी सारा मैसेज भी यहाँ पे आ चुके हैं। और यही नहीं, उसकी प्रोफाइल उसकी सब कुछ मतलब पुराना फ़ोन से नए फ़ोन में इसी तरह से whatsapp transfer होता है।
तो दोस्तों जैसे कि अभी मैंने आपको लाइव टू लाइव दिखाया, बिल्कुल इसी तरह से आप भी आपके फोन में पुराने whatsapp chat को बिल्कुल नया फोन में इसी तरह से transfer कर सकते हो। तो अगर दोस्तों आपको ये video पसंद आया, video से थोड़ा भी हेल्पफुल लगा तो प्लीज दोस्तों video को लाइक कर देना और हो सके तो इस video को आगे तक सबको शेयर कर देना। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे दोस्तों आपसे अगले अगली video में। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहो, जय हिंद।